नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 फरवरी और 19 फरवरी के कुम्भ राशिफल के बारे में। कुम्भ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपके दिनचर्या पर कुम्भ राशि के जातकों किस तरह से होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। आपके दिनचर्या से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, बिजनेस, कार्य क्षेत्र, व्यापार, नौकरी, हर चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 18 फरवरी का जो दिन है ये गुरुवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है। सुबह आठ बजकर सात मिनट तक रहेगी, उसके बाद सप्तमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। इस दिन भरणी नक्षत्र रहेगा सुबह तक और ब्रह्म नाम का योग बनेगा। ये योग बड़ा अच्छा माना जाता है। चंद्रमा की स्थिति मेष राशि में रहेगी, सूर्य कुम्भ राशि में रहेंगे। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बज के तेरह मिनट से बारह बज के उनसठ मिनट तक रहेगा। अब 19 फरवरी की बात कर लेते हैं तो इस दिन शुक्रवार का दिन है और माघ शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि रहेगी। नक्षत्र इस दिन कृतिका रहेगा और इंद्र नाम का योग बनेगा। और चंद्रमा की स्थिति सुबह यानी कि नौ बजकर तिरालीस मिनट से यानी कि मेष राशि में रहेगी और उसके बाद वृषभ राशि में गोचर कर जाएंगे। वृषभ राशि में चंद्र के आने से चंद्र और राहु की युति होगी और सूर्य कुम्भ राशि में है। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बज के दस मिनट से लेकर बारह बज के पचास मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों ये थी कुछ ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इन्हीं के आधार पर देखेंगे कि ये दो दिन कुम्भ राशि वाले जातकों आपके लिए कैसे रहेंगे। कुम्भ राशि के लोगों के लिए यहाँ चंद्रमा इनके तीसरे भाव पे और चौथे भाव पे गोचर कर रहे हैं। दो भाव सक्रिय रहेंगे। तीसरा भाव, तीसरे भाव पे चंद्रमा मंगल के साथ युति कर रहे हैं और चौथे भाव पे चंद्रमा राहु के साथ युति कर रहे हैं। तो इन युतियों के साथ कुम्भ राशि के लोगों के लिए यह समय कई तरह के शुभता लेकर आएगा। कई तरह के बहुत अच्छी यानी आपको खबर भी मिलने वाली है, बहुत बेहतरीन खबर भी मिलने वाली है। अब आप में से जो लोग परिवार से दूर रह रहे हैं इस दौरान, उनको या चाहे नौकरी की वजह से, चाहे पढ़ाई की वजह से दूर रह रहे हों या करियर बनाने की वजह से, तो अब उनको अपने परिवार के साथ समय बिताने का अच्छा मौका मिलेगा। आप अपने परिवार के साथ एक अच्छा वक्त बिता पाएंगे। इस समय का प्रयोग आप अपने मीठी यादों को ताज़ा करने के लिए भी कर सकते हैं। अपने परिवार वालों को अपने मित्रों के साथ पाकर आपको बेहद खुशी मिलेगी। और कुम्भ राशि के जातकों, इन दो दिनों में 18 और 19 फरवरी का ये बेहद ही अच्छा रहेगा। इस समय आपको मन में शांति का भाव रहेगा, मन में संतुष्टि मिलेगी। कैरियर की बात करें तो ऑफिस जाने वाले लोगों के लिए ये जो दो दिन रहेगा बहुत अच्छा रहेगा कुम्भ राशि के जातकों के लिए, और दोनों ही दिन ठीक रहेंगे। अगर आप किसी काम के पूरे होने का इंतजार कर रहे थे तो वो आपका पूरा हो सकता है, खुशी मिल सकती है आपको अपने काम के सिलसिले में। यदि आप एक स्टूडेंट हैं और आपने काफ़ी मेहनत की है तो उसका परिणाम आपको सुखद मिलने वाला है। जहां तक कैरियर का सवाल है तो कैरियर के मामले में ये दो जो दो दिन है ये दोनों ही दिन आपके लिए शुभता लेकर आया है। कार्यों में आपको प्रसन्नता मिलेगी और आपके कार्य भी समय रहते पूरे हो जाएंगे। इन दिनों में आप जिस भी कार्य क्षेत्र में हाथ डालेंगे, जिस भी क्षेत्र से आप जुड़े हुए हैं, कोई नई डील आप लेना चाहते हैं, किसी नई डील के लिए आप भागदौड़ कर रहे हैं, कोई प्रोजेक्ट आपका रुका है उसे आप पूरा करना चाहते हैं, तो ये सभी चीज़ें पूरी होती नजर आएंगी। बिजनेस व्यापार में भी बहुत अच्छी उपलब्धि हासिल होगी। अचानक जो रुका हुआ था आपका, यानी कि अचानक धन का लाभ होगा, रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। बिजनेस में नई प्लानिंग के साथ उतर सकते हैं। बिजनेस व्यापार में खूब तरक्की करते हुए नजर आएंगे। साथ ही वाहन का सुख प्राप्त होगा। वाहन की खरीदारी का विचार बना सकते हैं। काफ़ी समय से आपके मन में वाहन खरीदने का जो एक विचार चल रहा था, आइडिया चल रहा था, वो पहले काफ़ी पूरा नहीं हो पा रहा था, लेकिन अब पूरा होता नजर आएगा। कैरियर में बड़े पद की आश लगाए बैठे थे तो वो सपने आपके पूरे होते नजर आएंगे और सैलरी में वृद्धि के योग बनेंगे। विदेश जाने के सुनहरे मौके मिलेंगे कुम्भ राशि के जातकों को इन दो दिनों में। साथ ही साथ यात्राओं के योग हैं। धर्म कर्म के कार्य में रुचि बढ़ेगी। धार्मिक कामों में आपका सहयोग प्राप्त होगा और धर्म कर्म में आप खर्च भी करते हुए नजर आएंगे। पिता से सहयोग मिलेगा, वहीं माता जी के स्वास्थ्य में थोड़ी नरमी देखने को मिल सकती है, लेकिन इस दौरान आपके स्वास्थ्य में बेहद सुधार देखने को मिलेगा और आपके दाम्पत्य जीवन में बहुत अच्छी खुशियां रहेंगी। दाम्पत्य जीवन बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है। एक दूसरे के साथ हैं, एक दूसरे के साथ निभा रहे हैं और बेहद कंधे से कंधे मिलाकर खड़े हैं। हर मुश्किल कार्यों में आपके साथ खड़े हैं आपके जीवन साथी। लव लाइफ भी बहुत खूबसूरत रहने वाली है। कुछ गिफ्ट या उपहार देने की विचार बना सकते हैं या घूमने फिरने का मन बना सकते हैं। बेहद अच्छा यानी प्यार भरे लम्हे आपके गुजर रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत ये लम्हे गुजर रहे हैं। स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहने वाला है। पढ़ाई पे फोकस बना हुआ है। परिवारजनों का सहयोग प्राप्त होगा इन दिनों में। तो कुम्भ राशि के जातकों के लिए ये जो दो दिन रहेगा बहुत ही ज़्यादा लाभकारी रहने वाला है और कई तरह की अच्छी खबरें मिलेंगी। हो सकता है ससुराल पक्ष की तरफ से भी मिल सके अच्छी खबर और आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियां आएंगी। साथ ही आपके जीवन साथी से संतान को लेकर कोई बड़ी अच्छी खबर आपको मिल सकती है। हालांकि इस समय आप कई तरह के आइडिया आपके मन में आएंगे, उन आइडिया को आप अपने बिजनेस व्यापार में उतारेंगे और भविष्य को लेकर कुछ ऐसे कार्य कर सकते हैं जो आपके लिए फायदेमंद हो।
बिजनेस अगर आप साझेदारी में कर रहे हैं, पार्टनरशिप में कर रहे हैं, तो कुम्भ राशि के जातकों यह समय आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। कई तरह के आपको लाभ देने वाला रहेगा। बस आपको इन कार्यों को सही तरीके से सही समय पर पूरा करने की आवश्यकता रहेगी। कुम्भ राशि के जातकों सही समय पर लिया गया डिसीजन आपके द्वारा सही साबित होगा और बहुत ऊंची मुकाम तक आपको पहुंचाएगा। तो इन दिनों राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो कुम्भ राशि के जातकों अच्छा खासा आपका दबदबा रहेगा, जान पहचान बढ़ सकती है। अच्छे कार्यों के करने के कारण आपको बड़े पद मिल सकते हैं और वो बड़ी जिम्मेदारियां मिल सकती है। कैरियर में जहां नौकरी करते हैं, आपके जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, उच्च अधिकारी, उनका सहयोग प्राप्त होगा और उनके सहयोग से आपके कार्य बनते चला जाएंगे। विदेश में जो रह रहे हैं कुम्भ राशि के जातकों, उनके लिए बहुत अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। सैलरी में वृद्धि के साथ बिजनेस स्टार्टअप के बारे में भी सोच सकते हैं। कुछ नयापन देखने को मिलेगा, कुछ नई तरकीब सोच सकते हैं, कुछ नए विचार आ सकते हैं आपके मन में, ऐसे आइडिया जो आगे चलकर बहुत ही ज़्यादा लाभकारी रहेगा। और दोस्तों से मुलाकात हो सकती है, पुराने दोस्तों से मुलाकात के साथ साथ अपने घर परिवार के जनों के साथ मुलाकात हो सकती है। सिंगल जातकों के विवाह तय हो सकते हैं। सिंगल जातकों के जीवन में एक नए दोस्त के दस्तक हो सकती है। कुछ इंपॉर्टेंट कागजात पर आप यानी कि दस्तखत वगैरह करना हो तो देखिए इस इस समय आपको बहुत ही सावधानी पूर्वक करने की आवश्यकता रहेगी कुम्भ राशि के जातकों। अब चूंकि तीसरा भाव चौथा भाव है तो छोटे भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही चौथा भाव वाहन का सुख, माता का सुख और आपको जमीन प्रॉपर्टी से सुख होता हुआ नजर आएगा। कुछ जमीन प्रॉपर्टी खरीदने के बारे में विचार विमर्श कर सकते हैं या बेचने के बारे में सोच सकते हैं। ये समय काफ़ी ज़्यादा लाभदायक रहेगा कुम्भ राशि के जातकों के लिए। उपाय की बात करें तो कुम्भ राशि के जातकों इस समय आपको शनिदेव के नाम का मंत्र का जाप करना है। शनिदेव के ओम शम शनैश्चराय नमः मंत्र का जाप करें तो बेहद अच्छा रहेगा। साथ ही साथ आप पीपल के वृक्ष के नीचे एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं, उसमें काले उड़द, काले सरसों के दाने डाल के तीन बार उल्टे बार के जड़ में डाल दे पीपल के वृक्ष के, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शनि की साढ़े सात या ढैया से थोड़ी सी मुक्ति जरूर मिलेगी आपको। तो दोस्तों ये था कुम्भ राशि वाले जातकों के लिए दो दिन का राशिफल 18 और 19 फरवरी का दिन का। दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय शनि।